Hello everyone, this is AVNEESH DHARIWAL. I qualified the judicial exams of Delhi and UP, and today's topic is the case law of TMA Pai Foundation versus State of Karnataka. इससे पहले भी मैंने कॉन्स्टिट्यूशन लॉ के काफ़ी सारे केसेस डील किए हैं और this is one of most important case laws of constitutional law and जो भी मैं बता रहा हूँ आप उसके नोट्स बना लेना। Before coming to this topic, do not forget to subscribe and मेरा एक Backup channel है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। On that I write poetry E T C, poetry वगैरह उस पर मैं जो है रिसाइट करता हूँ। और मैंने इंस्टा का USERNAME भी दिया हुआ है। INSTA USERNAME is iamavneeshdhariwal। अगर इस चैनल पर कोई प्रॉब्लम होगी तो इंस्टा यूज किया कर सकता हूँ और दूसरा जो Backup channel है that may also be used. Now coming to the case of TMA Pai Foundation versus State of Karnataka. कई बार वो लोग पूछ लेते हैं कि कितने जजेस की बेंच थी ये, तो ये 11 जजेस बेंच थी और 6 जजेस की मेजोरिटी ने ओपिनियन दिया था। इसमें जो मेजोरिटी ओपिनियन थी that was of 6 जजेस। 2002 का केस है और एक बहुत कॉम्प्लेक्स केस है, बहुत सारे इश्यूज इसमें इन्वॉल्व थे, मुझे भी काफ़ी टाइम लगा इसे समझने में। तो मैं आपको जो चीज़ें बताऊंगा वो क्रक्स बताऊंगा इसका, क्योंकि सारे इश्यूज जो अगर आप डील करने लग जाओगे तो एग्जाम में भी आपको उतना नहीं लिखना और फिर मेंटली हौच पोच हो जाएगा। Coming to that what is the basic issue. अगर आप आर्टिकल 30 पढ़ते हो तो आर्टिकल 30 में माइनॉरिटीज को राइट है एस्टेब्लिश और एडमिनिस्टर करने का अपने इंस्टीट्यूशंस की। अगर मैं एक रीडिंग लूं, you also take a reading of article 30 clause 1। All minorities whether based on religion और लैंग्वेज, मतलब रिलीजियस माइनॉरिटी भी हो सकती है और लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी भी हो सकती है, shall have the right to establish, मतलब वो एस्टेब्लिश कर सकते हैं एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को एंड एडमिनिस्टर, एडमिनिस्टर भी कर सकते हैं, उसके बाद उनका देख रेख करना, मैनेजमेंट करना, educational institutions of their choice. Now ये जो वर्ड है ऑफ their choice, तो इसका मतलब है कि उन्हें इंडिपेंडेंस होगी एस्टेब्लिश करने की एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को और एडमिनिस्टर करने की, दोनों चीज़ों की उन्हें स्वतंत्रता होगी, इंडिपेंडेंस होगी। लेकिन ऑफ their choice का क्या मतलब है? क्या इसका मतलब है स्टेट कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं लगा सकता है या फिर स्टेट कुछ हद तक रेगुलेट कर सकता है? क्या उनके पास फंडामेंटल राइट है एजुकेशनल जो है एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को एस्टेब्लिश करने का, और क्या ये राइट एब्सोल्यूट है या फिर रेस्ट्रिक्टेड है? ये सब इश्यूज थे। जो TMA Pai Foundation थी तो उसने कुछ इंस्टीट्यूशंस एस्टेब्लिश किए जो कि माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशंस हैं। और तीन इश्यू को लेकर सबसे बड़ा वो था कि पहली बात यह है कि जो भी कॉलेज होते हैं या यूनिवर्सिटी होती है उनकी गवर्निंग बॉडी होती है, तो उस गवर्निंग बॉडी के मेंबर्स को कैसे चूज किया जाए। अब स्टेट रेगुलेशन बना रहा है कि अगर आप गवर्निंग बॉडी का कोई मेंबर बना रहे हो तो उसकी ये क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, इस टाइप से स्टेट रेगुलेशन बनाता है। तो इस बात से इन्हें दिक्कत है। दूसरी दिक्कत है कि कैसे एडमिशन लिया जाए स्टूडेंट्स का। अगर कोई कॉमन एंट्रेंस टेस्ट है तो क्या वो माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशंस पे भी अप्लाई होगा? माइनॉरिटी में भी जो अनएडेड इंस्टीट्यूशन है जिन्हें स्टेट से हेल्प नहीं मिल रही, क्या उन पे भी अप्लाई होगा? तीसरा यह है कि रिक्रूटमेंट कैसे हो टीचर्स की, उसको लेके क्या स्टेट लॉ बना सकता है, क्या कोई रिस्ट्रिक्शन इन पे लगाया जा सकता है। तो from the side of from the side of educational institutions, minority educational institutions जो कि अनएडेड थे, उन्होंने आर्ग्यू किया कि कॉन्स्टिट्यूशन ने हमें फंडामेंटल राइट दिया है एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को एस्टेब्लिश करने का और ऑफ देयर चॉइस यूज किया है आर्टिकल 30 क्लॉज 1 में, जिसका मतलब है हमें इंडिपेंडेंस है एस्टेब्लिश करने की एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को और उन्हें एडमिनिस्टर करने की, और हमारी इंडिपेंडेंस के साथ इंटरफेरेंस नहीं किया जा सकता है। The state can not interfere with our independence to establish and administer educational institutions. हम अपने ढंग से we can run our institutions as we like. The state has no right to regulate our affairs. On the other hand, it was argued by the state of Karnataka that to maintain educational institutions, education की क्वालिटी को मेंटेन करने के लिए और फेयरनेस को, एडमिनिस्ट्रेशन की फेयरनेस को मेंटेन करने के लिए we can make some regulations. हम कुछ रेगुलेशंस बना सकते हैं, बेसिक रेगुलेशंस, जिनका पर्पज ये है कि एजुकेशन का स्टैंडर्ड ना गिरे, और दूसरी चीज़ ये है एडमिनिस्ट्रेशन, एडमिनिस्ट्रेशन जो है उनका वो फेयर हो, रीजनेबल हो। जैसे कि वो स्टूडेंट्स को रिक्रूट करते हैं तो वो प्रोसीजर भी फेयर होना चाहिए। तो इन बेसिक इश्यूज के लिए हम रेगुलेशन बना सकते हैं। तो ये सब इश्यू जो है कोर्ट के सामने थे। कोर्ट ने बहुत सारे क्वेश्चंस भी फ्रेम किए, कुछ क्वेश्चंस का आंसर कोर्ट ने नहीं किया। तो मैं बेसिक फाइंडिंग्स कोर्ट की आपके सामने डील करूंगा। What was the crux of these issues. पहला इश्यू ये था कि माइनॉरिटी को डिटरमिन कैसे किया जाए, कैसे माइनॉरिटी को डिटरमिन करोगे? क्या नेशनली, सपोज कीजिए एक स्टेट है उसमें 80% लोग मुस्लिम्स हैं, मतलब एग्जाम्पल दे रहा हूं मैं, इसे रियलिटी मत लेना कि 80% लोग मुस्लिम्स हैं, बट नेशनल लेवल पे अगर देखा जाए तो वो 20% ही है मुस्लिम्स। तो क्या मुस्लिम्स को नेशनल लेवल पे माइनॉरिटी माना जाएगा या फिर स्टेट स्पेसिफिक हम डिसाइड करेंगे? That means कि एक इस स्टेट के में जो है अलग-अलग हर स्टेट में डिक्लेयर किया जाएगा कि माइनॉरिटी है कि नहीं है। क्या स्टैंडर्ड होना चाहिए माइनॉरिटी डिसाइड करने के लिए? तो इसके लिए कोर्ट ने कहा कि whenever you have to decide that which community is minority, minority दोनों हो सकती हैं, रिलीजन पे बेस्ड और लैंग्वेज पे बेस्ड, तो जब भी डिसाइड करना होगा it would be decided as per the state. जैसे कि अगर राजस्थान में मुस्लिम्स सिर्फ 15% हैं तो वहां पे माइनॉरिटी होंगे। यहाँ इसी ढंग से मतलब बाकी स्टेट्स को भी आप देखोगे कि कितना उनका नंबर है स्टेट वाइज। आप नेशनली डिक्लेयर नहीं करोगे। सेंट्रल लॉ भी कोई बनेगा तो उसे भी स्टेट वाइज हमें देखना पड़ेगा। पहली चीज कोर्ट ने ये कही कि इस ढंग से आप डिसाइड करोगे। फिर कोर्ट ने कहा, जो सेकंड पॉइंट था कि, कि जो माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशंस हैं, जो सॉरी जो माइनॉरिटीज हैं, they have a right to establish educational institutions, it is their fundamental right. उनके पास फंडामेंटल राइट है एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को एस्टेब्लिश करने का, बट ये राइट एब्सोल्यूट नहीं है। This is not an absolute right and the state can place some restrictions. अब क्वेश्चन आता है, अगर स्टेट कुछ रेस्ट्रिक्शन प्लेस कर सकता है, स्टेट कुछ हद तक रेगुलेट कर सकता है, तो किस हद तक रेगुलेट कर, कर सकता है, क्या क्राइटेरिया उसका होना चाहिए। तो कोर्ट ने इसके लिए कहा कि, कि पहली चीज़ यह है कि अगर आप स्टूडेंट्स अपनी चॉइस के रखना चाहते हैं, you want to you know admission का जो जहां तक पार्ट है, admission is a part of administration. अगर आपको राइट है एडमिनिस्ट्रे-, एडमिनिस्टर करने का एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को, तो आपके पास स्टूडेंट्स को एडमिट करने का भी चॉइस जो है राइट है, अपनी चॉइस के स्टूडेंट्स को आप एडमिट कर सकते हो। और जब माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन अनएडेड है, अगर अनएडेड है पूरी तरह, कोई स्टेट हेल्प नहीं मिल रही माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन को, तो it can admit students of its choice, अपनी चॉइस के स्टूडेंट्स को वो ले सकता है। बट इसमें ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए। जो प्रोसीजर हो ना, वो प्रोसीजर ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप किसी को भी पिक एंड चूज कर रहे हो। आपका प्रोसीजर जो है वो फेयर होना चाहिए, ट्रांसपेरेंट होना चाहिए। और इसके अलावा कोर्ट ने कहा कि मेरिट का भी उसमें ध्यान रख, रखना चाहिए। सपोज कीजिए एक कोर्स एमबीए है और उसे माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन ऑफर कर रहा है, और एमबीए के लिए जो है बहुत सारी एप्लीकेशंस आई और कुछ लोगों के जो मार्क्स थे दे, दे वर अबव 90%, लेकिन स्टेट ने क्या किया, स्टेट ने 50% वालों को चूज कर लिया, 90% वालों को रिजेक्ट कर दिया। तो यहाँ पे क्लियर है कि ये ट्रांसपेरेंट प्रोसीजर नहीं है। आप अपनी पसंद के स्टूडेंट लो, चाहे आप अपनी ही कम्युनिटी के स्टूडेंट लो सारे के सारे, बट ट्रांसपेरेंसी के साथ जो है आप जो है उन्हें एडमिट करो, उसमें मेरिट का ध्यान रखो, फेयर रखो अपना प्रोसीजर। तो इस चीज के लिए स्टेट आपको जो है स्टेट रेगुलेट कर सकता है, स्टेट कोई लॉ बना सकता है। जैसे कि स्टेट ने एमबीए के लिए कोई लॉ बनाया कि एमबीए के लिए ज़रूरी है कि ग्रेजुएशन में 60% हो या 55% हो, तो इस ढंग की रेगुलेशन जिससे कि मेरिट को फोस्टर किया जा रहा है, मेरिट को जो है you know वैल्यू दी जा रही है, तो उस टाइप की रेगुलेशन स्टेट बना सकता है। दूसरी चीज़ ये है एजुकेशनल स्टैंडर्ड्स को मेंटेन करने के लिए जो है, एजुकेशनल स्टैंडर्ड का क्या मतलब हुआ? एजुकेशनल स्टैंडर्ड का मतलब ये हुआ जैसे कि एमबीबीएस का कोर्स है और एमबीबीएस कोर्स के लिए स्टेट ने कॉमन एंट्रेंस टेस्ट बनाया हुआ है, जैसे कि अब नीट है तो जितने भी कॉलेज हैं they have to take students on the basis of NEET. तो इस ढंग से स्टेट प्रेस्क्राइब कर सकता है कि जो अनएडेड माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशंस हैं उन्हें भी स्टूडेंट अगर एडमिट करने हैं एमबीबीएस में तो स्टूडेंट्स को वो टेस्ट देना पड़ेगा, जो कॉमन एंट्रेंस टेस्ट <clears throat> बाकी इंस्टीट्यूशंस के लिए है तो वो टेस्ट देना पड़ेगा। तो इस ढंग की रेगुलेशन स्टेट ला सकता है जिससे एजुकेशनल स्टैंडर्ड को मेंटेन किया जाए, एजुकेशनल स्टैंडर्ड को जो है इंक्रीज किया जाए। इस ढंग की रेगुलेशन स्टेट ला सकता है, उससे उनकी इंडिपेंडेंस पे फर्क नहीं पड़ेगा। फिर कोर्ट ने यह भी कहा कि जहां तक टीचिंग स्टाफ के रिक्रूटमेंट की बात है वो प्रोसीजर भी फेयर होना चाहिए, that should also not be perverse. तो इन सब चीजों के लिए बेसिक रेगुलेशंस स्टेट बना सकता है। अब कोर्ट ने यह बात कही with regard to institutions which are unaided institutions. अगर कोई माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन अगर स्टेट से एड ले रहा है तो उसकी पोजीशन थोड़ी सी डिफरेंट होगी। How? Let me tell you. Suppose करो आपने कोई एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन एस्टेब्लिश किया, तो कोर्ट ने कहा कि अगर आप स्टेट एड मिल रही है आपको, स्टेट से हेल्प मिल रही है, आपको एक करोड़ रुपया पर ईयर मिलता है स्टेट से और आपके पास हंड्रेड सीट्स हैं, तो कोर्ट ने कहा कि आपको कुछ सीट्स ओपन कैटेगरी के लिए ही भी रखनी पड़ेंगी। You can not reserve all the seats for minority institutions. Suppose करो सौ सीट्स हैं तो आपने बीस, तीस, बीस सीट या तीस सीट या चालीस सीट ओपन कैटेगरी के लिए रख ली और बची हुई सीट आपने माइनॉरिटी के लिए, अपने माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन के लिए, अपने माइनॉरिटी कैंडिडेट्स के लिए रिजर्व कर ली। लेकिन अगर स्टेट एड आपको मिल रही है तो टोटल रिजर्वेशन आप नहीं रख सकते हैं in the favour of minority. अब कितना रिजर्वेशन होना चाहिए, that is also a pertinent question. तो इसके लिए कोर्ट ने कहा कि इसका कोई सेट स्टैंडर्ड नहीं है, लेकिन हमें कुछ चीज़ों को ध्यान में रखना पड़ेगा। पहली चीज़ यह है कि किस टाइप का इंस्टीट्यूशन है। अगर ऐसा इंस्टीट्यूशन है जिसकी एजुकेशन सिर्फ रिलीजन से रिलेटेड है तो उसमें आप ज़्यादा सीट्स माइनॉरिटी के लिए रिजर्व कर सकते हो। लेकिन ऐसा कोई इंस्टीट्यूशन है जो प्रोफेशनल एजुकेशन दे रहा है, जैसे कि एमबीबीएस, एमबीए की डिग्री है, तो उसमें कम सीट आप रिजर्व रखो माइनॉरिटी के लिए। और एजुकेशनल नीड्स को देखो आप माइनॉरिटी की। फॉर एग्जाम्पल अगर नॉर्थ ईस्ट की कोई कम्युनिटी है और उसका जो स्टैंडर्ड है एजुकेशन का वो बहुत लो है और उनके लिए कोई एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन एस्टेब्लिश किया जाता है जो कि माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन है, फिर उसमें रिजर्वेशन माइनॉरिटीज़ के लिए ज़्यादा भी हो सकता है, 90% तक भी अलाउ हो सकता है, even if it is receiving state aid. लेकिन अगर स्टेट एड रिसीव कर रहा है माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन तो कुछ सीट आपको ज़रूर ओपन कैटेगरी के लिए रखनी पड़ेगी, दैट इज कंपलसरी। वो चीज़ स्टेट डिसाइड कर सकता है। एक स्टेट जैसे कि कर्नाटका में इंस्टीट्यूशन है तो कर्नाटका गवर्नमेंट में डिसाइड कि आप 30% सीट जो है इस कोर्स में ओपन कैटेगरी के लिए रखो, 70% आप माइनॉरिटी के लिए रिजर्व कर सकते हो। इसी ढंग से बाकी स्टेट में भी इन चीज़ों को ध्यान रख के ये चीज़ डिसाइड की जा सकती है। तो कोर्ट ने ये इसका क्रक्स बताया। कोर्ट ने ये भी कहा कि कहीं पे भी मैल एडमिनिस्ट्रेशन की हम परमिशन नहीं दे सकते, state has to take care कि माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन के नाम पे मैल एडमिनिस्ट्रेशन ना हो, एजुकेशनल स्टैंडर्ड्स के साथ कंप्रोमाइज ना हो। तो that was all about this case. बहुत से क्वेश्चंस थे जो कोर्ट ने आंसर नहीं किए, but this much would be enough for your examination. इसके अलावा मैं बाकी कॉन्स्टिट्यूशन के केसेस बहुत सारे डील कर चुका हूं, आप प्लेलिस्ट में देख लेना, पीछे वीडियोस में जाके देख लेना, ये कॉन्स्टिट्यूशन के केसेस हैं। आगे के वीडियोस के लिए आप मुझे सजेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में बहुत सारे जो है केस लॉ हैं जो कि लैंडमार्क केस लॉ हैं, तो आप मुझे सजेस्ट कर सकते हो। तो that would also be helpful for me and others. कोई आपकी क्वेरी है तो आप कमेंट्स में लिख सकते हो। बाकी don't forget to subscribe. Thank you.